हेलो बच्चों, welcome to our channel royal classes. आज हम बात करने वाले हैं हमारे क्लास टेंथ के chapter number one of chemistry, that is chemical reaction and equation. तो बेसिकली हम लोग केमिकल रिएक्शंस के बारे में पढ़ चुके हैं हमारे लास्ट वीडियो में। जिसने भी लास्ट वीडियो नहीं देखी है वो आई बटन को क्लिक करें and chemical reaction and equation को देख कर आए। उसके बाद अब हम लोग बात करने वाले हैं what are the main characteristics of chemical reactions. Chemical reactions की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होगी, मतलब हमें केमिकल रिएक्शंस तो पता चल गई भाई नया सब्सटेंस फॉर्म होगा विद न्यू प्रॉपर्टीज, पर वो जो नया सब्सटेंस है वो हमारे पास फॉर्म हो गया है, उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, हमें कैसे पता चलेगा कि उसकी नई प्रॉपर्टीज है, वो कुछ नया कर रहा है, मतलब वहां केमिकल रिएक्शन हो गई है। इस चीज का प्रूफ हमें कौन देगा, हमारे characteristics, that chemical reactions are taken place और not. Chemical reaction हो रही है या नहीं हो रही है, उसका प्रूफ देने के लिए हमारे पास कौन आ गया, हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शंस। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो का आज का टॉपिक है हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो पहली बात आई characteristics of chemical reaction. First characteristics जिसको हम कहते हैं, जो मेन हम लोग स्टार्टिंग स्टार्टिंग कर रहे हैं, फर्स्ट हमारे पास है Evolution of gas. बेसिकली पांच हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, उन पांच में से कोई अगर एक, कोई दो, कोई भी अगर हो रही है, एटलीस्ट वन तो होनी होनी चाहिए, तो हमें पता चल जाएगा कि वहां पर कौन सी रिएक्शन हो रही है, वहां पर केमिकल रिएक्शंस हो रही है। तो पहला हमारे पास क्या आया, Evolution of gas. गैस तो सबको पता है, solid, liquid and gas, but evolution means होगा बाहर निकलना। कहीं पे भी अगर दो चीजें रिएक्ट करे और गैस बाहर निकल जाए, किसी को गैस बाहर निकलने से बस एक ही चीज याद आ रही है, वापस आ जाइए, बट वो भी एक केमिकल रिएक्शन है। जब हम बहुत ज्यादा खा लेते हैं तो हमारे एंजाइम जो है वो क्या कर लेते हैं, जितना उन्होंने डाइजेस्ट करना होता है डाइजेस्ट कर लेते हैं, और वो एक अनवांटेड साउंड के साथ उसे जो हमारा अनवांटेड वेस्ट है उसे रिमूव कर देते हैं। तो उस टाइम पे भी क्या कहते हैं, गैस निकल गई है। तो वही गैस के बारे में हमने यहाँ बात करनी है, Evolution of gas, गैस का बाहर निकलना। एवोल्यूशन मीन्स बाहर निकलना, ठीक है। तो अभी क्या कहेंगे हम लोग, कहीं पे भी अगर गैस बाहर निकल रही है, इसका मतलब वहां पर कौन सी रिएक्शन हो रही है, वहां पर हो रही है केमिकल रिएक्शन। तो कहीं पे भी अगर गैस बाहर निकल रही है तो वहां पर कौन सी रिएक्शन हो रही है, वहां पर हो रहा है हमारे पास केमिकल रिएक्शन। तो केमिकल रिएक्शन का पहला हमारे पास पार्ट आ गया Evolution of gas, गैस का बाहर निकलना। तो सबसे पहले बोला हमने क्या करना है, सबसे पहले उन कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ना है और फिर उसका एक एग्जाम्पल के बारे में पढ़ना है कि भाई लैब्स में ऐसा कौन सा है उस चीज का प्रूफ देने के लिए। तो बोला सबसे पहले we are taking zinc, हमने जिंक ले लिया, जिंक हमारा एक मेटल होता है। जैसे ही हमने क्या किया, इसमें डाइल्यूट जिंक ग्रैनुल्स ले लिए, मतलब छोटे छोटे जिंक के पीसेस ले लिए, प्लस में डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। डाइल्यूट का मतलब होता है जिसके अंदर एसिड का अमाउंट कम हो और वाटर का अमाउंट ज्यादा हो। तो जिंक प्लस में डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड हमें क्या दे देता है, हमें देता है जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन। ठीक है, जिंक सल्फेट प्लस हाइड्रोजन। अब ये हाइड्रोजन तो क्या होती है, गैस होती है, और ये इवॉल्व हो रही है। तो यहाँ पर कौन सी, ये क्या है, किसका एग्जाम्पल हो गया, it is an example of chemical reaction. ये केमिकल रिएक्शन का एग्जाम्पल हो गया। इसके लिए हम लोग एक एक्टिविटी कर लेते हैं। लाइक हम लोग एक जो हमारा बीकर है वो ले लेते हैं। इस बीकर में हमने जिंक ग्रैनुल्स डाल दिए, ऊपर से हमने क्या किया, ड्रॉपर से H two S O four डालना स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ पे हम लोग एक पाइप लगा लेते हैं। इस पाइप से क्या होता है हमारे पास, इस पाइप को हमने कनेक्ट कर लेते हैं एक सोप बबल वाले पानी के अंदर। तो वहां क्या होता है, इस तरह से ऐसे ड्रॉपलेट्स जो है वो हमें दिखने लग जाते हैं हाइड्रोजन के। तो यहाँ पे सोप बबल होती है तो वो बबल्स जो है वो अच्छे से क्लियरली दिख जाते हैं। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं कि यहाँ पर गैस इवोल्व हो गई और उस गैस का नाम क्या है, हाइड्रोजन गैस। तो केमिकल रिएक्शन इक्वेशन में जब भी गैस का इवोल्व दिखाना है तो हम क्या करते हैं, एक ब्रैकेट लगाते हैं और अपसाइड एरो लगा देते हैं, ब्रैकेट प्लस अपसाइड एरो। ये ब्रैकेट और अपसाइड एरो शो करता है कि गैस हमारी बाहर निकल रही है। ठीक है, तो Evolution of gas. अब बोला कि अगर हमारे पास हाइड्रोजन गैस आ रही है या कोई और गैस आ रही है तो हमें अगर पता करना है तो हाइड्रोजन गैस का तो हम लोग टेस्ट भी कर सकते हैं, मतलब हम बता सकते हैं कि सच में, जबकि कलरलेस है, हाइड्रोजन हो, ऑक्सीजन हो, हीलियम हो, ये सब तो हमारे पास कलरलेस है, है ना। तो कलरलेस वैसे तो पता ही नहीं चलती है ना, बट हमारी जो कौन सी गैस है, हमारी हाइड्रोजन गैस है, उसका हम लोग पता कर सकते हैं टेस्ट ऑफ हाइड्रोजन गैस। इस हाइड्रोजन गैस का टेस्ट हम कर सकते हैं। कैसे अगर बात करें तो लाइक हम कह रहे थे ये सोप बबल, सोप सॉल्यूशन है, इसमें बबल फॉर्म हो रहे हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक near this bubble solution candle लेकर आएंगे। ठीक है, कैंडल लेकर आएंगे एक। जैसे ही कैंडल लेकर आए और यहाँ से हमारे पास एक साउंड आने लग जाए, पॉप साउंड। ठीक है, लाइक आपने देखा कोल्ड ड्रिंक की बोतल होती है, ग्लास वाली, कांच वाली, उसको ओपन करते एकदम से साउंड आती है, वो पट सी हिस सी आवाज को हम लोग क्या बोलते हैं, पॉप साउंड। तो अगर ये हाइड्रोजन गैस होगी, कैंडल के पास आते ही इसके अंदर से साउंड आ जाएगी, पॉप साउंड। अपनी बजा के देख लो, याद हो जाएगी। ऐसे पॉप साउंड आई मतलब वो कौन सी गैस है, हाइड्रोजन गैस। और ऐसे नहीं आएगी कि भाई हाइड्रोजन गैस से आवाज आ रही है पॉप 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 ना, कब आएगी, जब कैंडल इसके पास लेकर जाओगे, ठीक है। ऐसे ही बोलते हैं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैस का टेस्ट क्या होता है, अगर मैं इसको इसके पास लेके जाऊं तो वो एकदम से बर्न करने लग जाएगी बहुत ज्यादा, ठीक है, क्योंकि ऑक्सीजन गैस जो है वो क्या होती है हमारे पास, स्पॉटर होती है ना, ऑक्सीजन गैस हमें बचाती है। तो बेसिकली ये हमने क्या देखा, पहली characteristics that is evolution of gas. Gas अगर बाहर निकल रही है तो वो किसका एग्जाम्पल होती है, वो एग्जाम्पल होता है केमिकल रिएक्शन का। अब आती है हमारे सेकंड कैरेक्टरिस्टिक्स की बात। सेकंड कैरेक्टरिस्टिक्स होती है हमारे पास formation of precipitate. सेकंड हमारे पास क्या होती है, formation of precipitate. अब बात आई भाई हमें तो प्रेसिपिटेट ही नहीं पता और आप कह रहे हो इसकी फॉर्मेशन ही एग्जाम्पल है। प्रेसिपिटेट का मतलब होता है, अगर मैं बेसिकली सिंपल लैंग्वेज में बात करूं, precipitate is a solid solid thing होगी, इनसोल्युबल होगी और कर्डी प्रेसिपिटेट, कर्डी फॉर्म में होगा, मतलब टोटली सॉलिड भी नहीं कह सकते, ठीक है। इनसोल्युबल मतलब जो सॉल्युबल नहीं हुआ, and curdy, settle at the bottom, bottom पे जो सेटल हो जाता है सॉलिड इनसॉल्युबल कर्डी सब्सटेंस, उसी इनसॉल्युबल कर्डी सब्सटेंस को हम लोग नाम दे देते हैं हमारा प्रेसिपिटेट, ठीक है। अब इसका भी प्रेसिपिटेट के भी कलर्स होते हैं, व्हाइट कलर, येलो कलर, कई तरह के होते हैं। तो अगर मैं इसका एग्जाम्पल देखूं कि कोई एग्जाम्पल दीजिए जिसमें पीपीटी फॉर्म हो जाए, तो हम क्या कहते हैं, हम लोग ले लेते हैं लेड नाइट्रेट, ठीक है। लेड नाइट्रेट हमारे पास व्हाइट कलर का होगा, प्लस मैंने ले लिया पोटेशियम आयोडाइड, दोनों को कर दिया मिक्स, ठीक है। मिक्स करके कुछ नया बनेगा, नया बना तभी केमिकल रिएक्शन है। प्रूव कैसे हुआ कि वो केमिकल रिएक्शन है, यहाँ पर बन गया लेड आयोडाइड। ये लेड आयोडाइड हमारे पास क्या है, येलो कलर के पीपीटीज है। पीपीटी लिख दिया मतलब पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन नहीं है, इस पीपीटी का मतलब होता है प्रेसिपिटेट। या फिर हम लोग क्या करते हैं, ऐसे डाउन साइड एरो लगा देते हैं। अप साइड एरो किसको शो कर रहा है, Evolution of gas, गैस बाहर निकल रही है। फॉर्मेशन ऑफ पीपीटी हमारे पास क्या कर रहा है कि प्रेसिपिटेट बनेंगे और वो सेटल डाउन हो जाएंगे। प्लस में हमारे पास क्या बन जाएगा, पोटेशियम नाइट्रेट, ठीक है, वो तो बनेगा ही बनेगा, बट हमारे जो प्रेसिपिटेट फॉर्म हो गए तो वहां से हमें प्रूफ मिल गया that it is a chemical reaction. ये हमारे पास क्या होती है, केमिकल रिएक्शंस होती है, ठीक है। तो ये हमारे पास सेकेंड एग्जांपल था, सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स थी formation of precipitate. अगला आता है हमारे पास Change in temperature. अगला नाम आया Change in temperature. अगर हम लोग दो चीजों को मिक्स करें और उसका टेम्परेचर चेंज हो जाए, लाइक अपने मटर सब्जी नॉर्मली हाथ लगा सकते हैं, पर जब सब्जी बनकर तैयार हुई उसको हाथ नहीं लगा सकते है ना, तो वो किसका एग्जाम्पल हो गया? Change in temperature का। तो टेम्परेचर के अंदर अगर चेंज हो रहा है तो वहां पर भी हम कह देंगे केमिकल रिएक्शन हो रही है। टेम्परेचर बढ़ भी सकता है, कम भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बट वहां पर भी क्या होगी? केमिकल रिएक्शंस होगी। एग्जाम्पल के लिए हमने क्या कहा, आपने कभी ऐसा देखा घर में व्हाइट वॉश हो रहा होता है, तो व्हाइट वॉश हो रहा होता है तो हम लोग क्या करते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड मतलब हमारा क्विक लाइम जो है वो लेकर आते हैं, ठीक है। क्विक लाइम एक व्हाइट कलर का पाउडर होता है, उसको आराम से किसी भी बॉक्स में किसी भी चीज में उठाकर ले आते हैं। पर जैसे ही उसमें पानी डालते हैं, क्योंकि व्हाइट वॉश करना है तो हमारा लिक्विड होना चाहिए, वो तो सॉलिड है, सॉलिड को ऐसे फेविकॉल लगा के चिपकाएंगे तो है नहीं, है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग लेकर आते हैं उसके लिए, उसके अंदर डालते हैं पानी, पर जैसे ही पानी डालते हैं तो वो इतना गर्म हो जाता है कि अगर आप कहो कि मुझे इस पे रोटी बनानी है तो वो रोटी भी बन जाएगी उस पे, इतना ज्यादा गर्म हो जाता है। तो मतलब जब वो व्हाइट वॉश करने आते हैं तो वो क्या करते हैं, एक दिन दो दिन पहले ही वो करके एक ड्रम में बना के रख जाते हैं, फिर उसको अप्लाई करते हैं। अदरवाइज तो उनके हाथ जो जिसके अंदर हम लोग प्लास्टिक कंटेनर में डाल के यूज करेंगे वो सब उनके जल जाएंगे, तो वो जलाने नहीं है। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, दो तीन दिन पहले ही वो काम कर लेते हैं। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया? Change in temperature. पहले तो वो आराम से हम लोग यूज कर रहे थे और बाद में उसका टेम्परेचर इतना राइज हो गया। तो क्विक लाइम हमारे पास, जैसे ही हम लोग क्विक लाइम लाते हैं, क्विक लाइम is a चूना, प्लस में हमारे पास वाटर, वाटर डलते ही हमारे पास बन जाता है स्लेक्ड लाइम, और ये स्लेक्ड लाइम का टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई होता है, ठीक है। इस स्लेक्ड लाइम का टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई होता है। तो ये हमारे पास की बेसिकली किसका एग्जाम्पल था? Change in temperature. अगला एग्जाम्पल आता है हमारे पास चेंज इन कलर। अगली कैरेक्टरिस्टिक्स का नाम है चेंज इन कलर। कलर के अंदर चेंज हो जाए, मतलब हम कुछ लेके चले और कोई और, कई बार क्या होता है कपड़े हम लेकर आते हैं सिंपल से, उसको धोते हैं तो उसका कलर कुछ और ही हो जाता है, लेकर कुछ आते हैं होता कुछ और है, तो वो कलर के अंदर चेंज हो गया, कलर के अंदर चेंज हो गया तो वो हमारे पास किसका एग्जाम्पल है? वो हमारे पास एग्जाम्पल होता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन, मतलब वहां पर भी कोई ना कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है। तो चेंज इन कलर का एग्जाम्पल हमारे पास क्या हो गया? When citric acid, citric acid होता है हमारे जो भी सिट्रस फ्रूट है, लाइक लेमन है, ऑरेंज है, उन सब के अंदर होता है सिट्रिक एसिड।
इस सिट्रिक एसिड के अंदर अगर मैं पोटेशियम परमैंगनेट डालती हूँ, पोटेशियम परमैंगनेट का मेरे पास एक बहुत अच्छा कलर होता है, that is purple colour, पर वो पर्पल कलर जो है वो डीकलराइज होता है जैसे ही सिट्रिक एसिड उसमें डाल देते हैं, डीकलराइज हो जाता है, मतलब पर्पल कलर उड़ जाता है। ठीक है, तो किसी का भी कलर उड़ाना हो तो क्या कर दो, सिट्रिक एसिड का यूज। ऐसा नहीं होता, अलग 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 केस में अलग अलग होता है। ठीक है, तो पोटेशियम परमैंगनेट में जो कि पिंक पर्पल कलर का है वो अपना कलर छोड़ देता है, कब, जब उसमें सिट्रिक एसिड डाल देते हैं। तो कलर के अंदर क्या हो गया, चेंज हो गया। कलर के अंदर चेंज हुआ, इसका मतलब ये कौन सी रिएक्शन है, chemical reaction. हम लोग बेसिकली ये चीजें देख रहे हैं कि केमिकल रिएक्शन किस किस वजह से कहां कहां पे है। तो अगला जो एग्जाम्पल आता है वो आता है हमारे पास change in state. Change in state, state solid, liquid, gas, इन सब के अंदर चेंज हो जाना हमारे पास किसका एग्जाम्पल है, हमारे केमिकल रिएक्शन का। Like burning of a candle, candle का बर्न होना, कैंडल हमारे पास क्या थी, सॉलिड फॉर्म में थी, उससे हमारे पास विक्स निकलता है लिक्विड फॉर्म में, और फिर हमारे पास ऊपर फ्यूम्स निकलती है जो किसमें होती है, गैसेस फॉर्म में। तो मतलब कोई भी हम लेके चले स्टेट और दूसरी स्टेट हमें मिल जाए तो वहां पर हमारी स्टेट के अंदर चेंज हो जाता है सॉलिड लिक्विड गैस के अंदर, तो वहां पर भी हमारे पास क्या होती है, केमिकल रिएक्शन होती है। तो बेसिकली हमने ये पांच चीजें पढ़ी, evolution of gas, formation of precipitate, change in temperature, change in colour and change in state. इनमें से अगर हमारी एक प्रोसेस हो रही है, दो हो रही है, चार हो रही है, पांच हो रही है, तो उन सब को हम लोग क्या कहेंगे, these are known as chemical reactions. ये सब क्या है हमारे पास, chemical reaction. But chemical reaction होने के लिए ये आपकी मस्ट है, होनी ही होनी चाहिए। ठीक है, तो अभी हम लोग ने देखा कि केमिकल रिएक्शन के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, आगे हम देखेंगे इनके टाइप्स क्या होते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूले और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपके पास अपने आप ही लेटेस्ट अपडेट आती रहेगी। Thank you.